क्वेश्चन नंबर टेन जो है Quadratic Equation exercise 5.3 class 11 से लिया गया है। सॉल्व कीजिए x square plus one plus x upon में रूट टू प्लस वन। तो यहाँ पर जो है ये Quadratic Equation है जिसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए जो है वो वन है और x का कोफिशिएंट b जो है वन अपॉन में रूट टू है और कांस्टेंट टर्म c जो है वो वन के इक्वल है। क्वाड्रेटिक फार्मूला है x equal to minus b plus minus b square minus में फोर ए सी और नीचे अपॉन में टू ए भी है। तो अब इसमें ए बी सी की वैल्यूज़ जो हमने निकाली थी वो रख देंगे। तो बी की जगह हमने रखा वन अपॉन में रूट टू और फिर ये प्लस माइनस अंडर रूट में फिर भी बी की वैल्यू रखी वन अपॉन में रूट टू और इसका स्क्वायर कर दिया, माइनस में फोर, ए की वैल्यू वन रखी और सी की वैल्यू वन रखी और अपॉन में टू ए है तो ए की जगह फिर वन रख दिया। तो ये हो गया माइनस वन अपॉन में रूट टू प्लस माइनस जो है अब वन अपॉन में रूट टू का स्क्वायर वन अपॉन में टू हो जाएगा और ये हो गया माइनस के फोर और नीचे हो गया टू। अब वन अपॉन में टू में से फोर माइनस करते हैं तो हमारे पास माइनस के सेवन अपॉन में टू आता है। तो ये हुआ माइनस के वन अपॉन में रूट टू प्लस माइनस में रूट माइनस सेवन अपॉन में टू अपॉन में टू। अब हमारे पास जो है ये हो गया माइनस वन अपॉन में रूट टू और प्लस माइनस सेवन अपॉन में टू और आयोटा और नीचे टू हो गया। अब आप रूट सेवन अपॉन में टू को रूट सेवन अपॉन में रूट टू लिख सकते हैं। इस तरह से आप देखते हैं कि रूट टू जो है वो एक एलसीएम की फॉर्म में आ जाता है। तो हमारे पास हुआ minus one plus minus root seven iota और नीचे जो एलसीएम वाला रूट टू लिया था वो टू रूट टू हो गया। तो इस तरह से हमारे पास दो वैल्यू आई, एक कभी माइनस वन प्लस का साइन लेने पर रूट सेवन आयोटा अपॉन में टू रूट टू और दूसरी वैल्यू हुई माइनस वन माइनस का साइन लेने पर minus root seven iota upon में टू रूट टू। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन खूब अच्छे से समझ में आ गया होगा। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल THE MATHS GURUDEV को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें।